हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC के बारे में अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा कोई मेजर डिस्कशन नहीं हुआ था, क्योंकि इसमें अगर आप देखोगे तो पिछले तीन चार महीनों की भी बात कर लूँ तो कोई बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट या कोई बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन अपसाइड या डाउनसाइड में देखने को नहीं मिली थी और ना ही कोई न्यूज़ आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिली थी, तो इसलिए इस पर डिस्कशन करना कुछ ज़्यादा खास बनता भी नहीं था। लेकिन अब यहाँ पे अगर आप देखोगे इसके क्वार्टर वन के नंबर्स आने वाले हैं, वो बेसिकली डिस्कस करेंगे कि कब तक आपको क्वार्टर वन के नंबर देखने को मिल सकते हैं, क्या कॉर्पोरेट एक्शन यहाँ पर देखने को मिल सकता है और आज के टाइम पे कल से क्या सिनेरियो बन सकता है, यहाँ पे हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं। साथ के साथ आप मेरा प्राइवेट Telegram channel तो ज्वाइन कर ही सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है। और मैंने रिसेंटली येस बैंक के ऊपर भी एक वीडियो बनाई है, यानी कि फंड रेजिंग से भी बड़ी एक अपडेट निकल के आई है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले मैं जल्दी से आपको कल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखो, आ, मैं कुछ स्टॉक्स की रिकमेंडेशन है जो कि ब्रोकिंग हाउस की तरफ से निकल के आई है, ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई यानी कि फ्राइडे को ही आपको देखने को मिल रही है। रिड्यूस जुबिलेंट फूड यानी कि जुबिलेंट फूड वर्क पे अगर आप देखोगे तो सेल के टारगेट हैं यहाँ पे H D F C securities की तरफ से। महिंद्रा लाइफ स्पेस डेवलपर का यहाँ पे बाइंग की रिकमेंडेशन निकल के आ रही है, 521 के टारगेट्स हैं H D F C securities की तरफ से। सोना बी एल डब्ल्यू की अगर आप देखोगे 726 का टारगेट है, बाइंग की रिकमेंडेशन है आई सी आई सी सिक्योरिटीज की तरफ से। वायोकॉन के टारगेट 332 है, यहाँ पे आप बाइंग कर सकते हो और आई सी आई सी सिक्योरिटीज की तरफ से यहाँ पे बाइंग की रिकमेंडेशन निकल के आ रही है। एस बी आई कार्ड्स पर भी बाइंग की रिकमेंडेशन है, बारह सौ पैंसठ रुपये के टारगेट है H D F C securities की तरफ से। फिनो पेमेंट बैंक पर भी अगर आप देखोगे आई सी आई सी सिक्योरिटीज बुलिश नजर आती है, बाइंग की रिकमेंडेशन 325 के target. Home first finance buying की रिकमेंडेशन है, नौ सौ पचानवे के टारगेट है आई सी आई सी सिक्योरिटीज की तरफ से। डॉक्टर लाल पथ लैब 2919 के टारगेट है, बाइंग की रिकमेंडेशन आई सी आई सी सिक्योरिटीज की तरफ से। तो इन स्टॉक्स को आप कंसीडर कर सकते हो अगर आपको इन दोनों ब्रोकिंग हाउसेस पे भरोसा है तो। बाकी मेरी वीडियो को भी लाइक कर दिया करो सो that मुझे भी यहाँ से मोटिवेशन मिल जाए। अब हम बात कर लेते हैं IRFC के बारे में। IRFC में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो फ्राइडे की सिनेरियो जो हम देखें तो पॉजिटिव देखने को मिला, करीबन एक परसेंट का अपसाइड मूवमेंट आपको यहाँ पे IRFC में देखने को मिला है। ये शेयर आप देख ही पा रहे होगे कि कभी भी मूवमेंट नहीं दिखा पा रहा है, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट इस पर्टिकुलर स्टॉक में आपको देखने को नहीं मिल पा रहा है। तो वहीं अगर हम बात करें पिछला जो एक महीना है उसमें करीबन पाँच परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इस पर्टिकुलर स्टॉक ने बना के दिए हैं। अब आप ये देख पा रहे होंगे कि पाँच परसेंट के रिटर्न्स के बाद भी बीस रुपए के आसपास के लेवल पे ही ट्रेड कर रहा है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी थी।
बीस रुपए के लेवल से भी नीचे जा चुका था ये स्टॉक, इस वजह से आप ये सिनेरियो देख पा रहे हो। तो वही अगर हम बात करें पिछले एक साल की तो करीबन साढ़े दस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न। इतनी ज़्यादा फंडामेंटली स्ट्रांग होने के बाद, इतना ज़्यादा बेहतरीन बिजनेस होने के बाद फिर भी अगर ये हाल है तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि कंपनी जो है वो गवर्नमेंट कंपनी नज़र आती है, क्योंकि मोस्टली पीएसयूज का हाल यही है स्टॉक मार्केट में। और वहीं अगर हम बात करें जब से ये आईपीओ आया है तब से अभी तक सत्रह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स दे दिए हैं, यानी कि आज तक कभी भी इसने पॉजिटिव रिटर्न्स नहीं दिए हैं लॉन्ग टर्म में। लेकिन कंपनी अच्छी है, अब वो क्यों, यहाँ पे आप देखो तो सेक्टर के पीई से इसका जो पीई है वो कम नज़र आता है, वो भी बहुत ही ज़्यादा। अब केवल और केवल पीई अगर किसी स्टॉक का कम है तो इसका मतलब ये नहीं है कि स्टॉक अच्छा है। आपको एक और चीज़ देखनी चाहिए कि क्या उसकी प्रॉफिटेबिलिटी, क्या उसका रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है या फिर नहीं। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दोनों चीज़ें इंक्रीज हो रही हैं, साथ के साथ अगर स्टॉक का पी कम है तो डेफिनेटली कंपनी बहुत ही चीपर वैल्यूएशन पे आपको अवेलेबल है, बाई कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 100% फोरकास्ट एंड रेटिंग में एनालिस्ट यहाँ पर रिकमेंडेशन दे रहे हैं। एक चीज़ यहाँ पे अब मैं आपको बहुत बड़ा कैच बताता हूँ, जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन पे ये देखते हो कि 100% की रिकमेंडेशन है या कितने भी, वहाँ पे आप ये देख लो कि इसमें कितने परसेंट एनालिस्ट रिकमेंड कर रहे हैं। इसकी सच्चाई आप यहाँ पे देखो, केवल और केवल एक एनालिस्ट ने रिकमेंड किया है। अब एक एनालिस्ट ने बाइंग की रिकमेंडेशन दे दी तो ऐप ने यहाँ पे आपको बोल दिया कि 100% आप रिकमेंडेशन मिल रही है, आप इसमें बाइंग कर सकते हो। तो किसी भी चीज़ पर आंखें बंद करके विश्वास मत करो, पूरी सिनेरियो देखो। बाकी अगर आप यहाँ पे ये भी देख पा रहे होगे कि इसकी प्राइस वेरिएशन में हायर भी 75% है, मीडियम भी 75% ही है और लो भी 75% प्लस में ही है। तो ये भी आप देखो, केवल और केवल जब एक ही एनालिस्ट रिकमेंड करेगा, वो अपनी टारगेट यहाँ पे मेंशन करेगा और ऐप वही उठा के आपको सेम चीज़ बता देगी। तो ये सारी चीज़ें आपको जरूर कंसिडर करनी चाहिए। अब जैसे मैंने आपको पीई का सिनेरियो बताया था, तो आप इसका फाइनेंशियल ट्रेंड देख पा रहे होगे 2.25, यानी कि करीबन सवा दो करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था 2019 में, जो कि 4 साल में बढ़ के 6 करोड़ से भी ज़्यादा हो गया, यानी कि करीबन करीबन 3 गुने से भी ज़्यादा। तो कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है। और रेवेन्यू के बारे में बात करें तो सेम सिनेरियो रेवेन्यू में डबल होते हुए नजर आ रहा है चार सालों के अंदर अंदर। तो डेफिनेटली प्रॉफिटेबिलिटी, रेवेन्यू बहुत अच्छा है, कहीं भी कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें इसके जो क्वार्टरली ग्रोथ है उसमें क्या क्या सिनेरियो है, तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि कंपनी का जो रेवेन्यू है हर बारी अच्छी खासी परसेंटेज के साथ इंक्रीज हो रहा है। E B I T D A भी अगर आप देखोगे, मैं आपको फाइनेंशियल ईयर्स का यहाँ पे डेटा दिखा रहा हूँ, तो आप देख पाओगे कि E B I D T A भी इंक्रीज होता है, वो भी बहुत अच्छी खासी परसेंटेज के साथ। पी बी I T और प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपको 10%, 38%, 37% ऐसी नंबर्स की ग्रोथ दिखाता है। तो कंपनी पे बाइंग की रिकमेंडेशन तो डेफिनेटली बनती ही बनती है। नेट इनकम भी बढ़ रही है, ईपीएस भी बढ़ रहा है, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि इसके स्टॉक प्राइस ही नहीं बढ़ रहा है, वो सबसे बड़ी दिक्कत है।
जैसे कि इसके Q1 के नंबर्स आने वाले हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ कि IRCTC या फिर IRFC, ये दोनों ही जो स्टॉक हैं वो अपने जो क्वार्टर्स के नंबर्स देते हैं वो बहुत ही ज़्यादा डिले करके देते हैं। यानी कि मोस्टली उन क्वार्टर्स में हर कंपनी के रिजल्ट आ गए होते हैं तभी इन दोनों कंपनी के रिजल्ट आते हैं। अब यहाँ पे अगर आप सिनेरियो देखो तो कब तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि अगर आप पिछला भी देखोगे मार्च क्वार्टर का भी आपको मई में देखने को मिला था, उससे पहले दिसंबर वाला भी फेब में देखने को मिला था। तो डेफिनेटली हम यहाँ से एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि जो जून क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं वो अगस्त मिड में यानी कि 14-15 अगस्त के आसपास इन दोनों कंपनी के देखने को मिल जाए, जिसमें IRCTC और IRFC नजर आते हैं। साथ के साथ कोई कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिलेगा या फिर नहीं, डायरेक्टली बता देता हूँ बोनस के चांसेस जीरो हैं। यानी कि कंपनी का ना तो कोई इतनी ज़्यादा बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन हाई हुई है, ना शेयर प्राइस इतना ज़्यादा ऊंचा गया है कि कंपनी आपको बोनस दे दे। तो डेफिनेटली बोनस के चांसेस मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल जीरो है। आप भी एक्सपेक्टेशन कम ही रखो तो ज़्यादा सही रहेगा। लेकिन कंपनी यहाँ पे आपको डिविडेंड प्रोवाइड कराती रहती है। इसका करीबन सात परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड भी नजर आता है, जो कि सेक्टर के कंपैरिजन में बहुत अच्छा है। तो यहाँ से एक्सपेक्टेशन हम रख सकते हैं कि इस बारी decent amount of dividend company शायद अनाउंस कर दे, क्योंकि पिछली बारी अगर आप यहाँ पे देखो तो पिछली बार से यहाँ पे कोई भी हमें देखने को नहीं मिला है कि कोई भी डिविडेंड दिया हो। तो इस बारी चांसेस हैं आपको हो सकता है कि इस बारी आपको मिल जाए डिविडेंड एक अच्छा खासा। यहाँ पे पास्ट डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड भी मैंने आपको दिखा दिया है, वो भी आप कंसीडर करके चल सकते हो। तो ये कुछ सिनेरियोज थे जो कि IRFC में बन रहे हैं। क्वार्टर वन में देखते हैं कि क्या होता है। डेट वगैरह की एक्सपेक्टेशंस मैंने आपको बता दी है, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सो that आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहे। Telegram channel तो आप मेरा ज्वाइन कर ही सकते हो। धन्यवाद।